तो Realme 6 और 6 Pro को India launch आपको पता है पूर तरीके सा official हो चुका है और हर बार की comparison में इस पर आपके smartphone बहुत ज़्यादा बहुत बहुत ज़्यादे रहने वाले हैं जहांसे वीडियो को end तक देखते हैं न सारे specifications की बात करने वाले हैं इस सारे details की बात कर लेंगे एक वीडियो के अंदर जो अब तक निकल कर आई है खेला पर specifications पर आने से पहले बल्कुल जल्दी से बात कर लेता है blind order की जहांपर company offer कर रहे है अपने Realme 6 और 6 Pro के लिए इसमें आप basically 1000 और एडवांस में देकर Realme 6 या पर 6 Pro को book कर सकते हो बर्ट यहांपर आपका सवाल यह आता कि book करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और आपके क्या benefit है book करने में तो सबसे पहले सीस तो आपको बता दू 1000 रुपय आपको advancement देने है बाकी payment आपको जब करनी है जो आपको smartphones पसंद आ जाएंगे तो इससे वादा आपका यहांपर यह होगा कि flash shell के चकर में नहीं पढ़ना है आपके लिए कि smartphone पका हो जाएगा इसकलाब पर prebook करने के दूसरा फायदा में पर यह है कि realme 6 के सब आपको free मिलेंगे realme birds to earphones और realme 6 pro के सब आपको free मिलेंगे 1000 रुपय का coupon यान 1000 रुपय का discount realme birds air में इसके अलाबा गर आपको urgently smartphone चाहिए था कई दोनों से स्माटफोन लेने के लिए पर prebook कर सकते हूँ क्योंकि आपको specifications काफी बैठनी देखने को मिलते है दोनों phones के अंदर और specifications के आपको शुरुआत कर लता है अपने camera department से यह दोनों smartphones के आपको quad year cameras देखने को मिलते है 64 make up एसल के primary sensor के साथ हलागि design को पुराना वाले देखने को मिलता है कोने में 4 cameras बट इस बर आपको specification में enhancement करी गई है क्योंकि आपर पहली बात तो हुई है कि 20x zoom देखने को मिलता है अपने realme 6 pro के अंदर और उसका कारण है हाँ पर यह है कि 4 cameras दो दिये गए है उसमें 64 MB का primary हो गया एक अपका ultra wide हो गया एक macro lens हो गया लेकि आपको चौता sensor और telephoto lens दिया गया है यनि finally realme ने budget के अंदर पे telephoto lens दे दिया है जिसके लिए realme को सच में एक बड़ा सा थमजब है इसके नहीं पर बात के लिजए selfie camera की तो आपको ultra wide selfies यहां पर देखने को मिलती है इस बार और उससे बहतनी यहां पर बात यह है कि यहां पर realme ने पोको के बाद आपका 9.60 दिलवा दिया है तो कि आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलती है दोने phones के अंदर और उससे बहतनी बात यहां पर यह है कि पोक के बाद दूसरा brand होने वाले अपने realme इंडिया के अंदर जिसने आपको budget के अंदर इतनी smooth display दी है मैसे यहां पर आपको पाद आपको 90 Hz का refresh rate तो देखने को मिलता ही है साथ में को एक change और है कि आपको side mounted fingerprint sensor इस बार देखने को मिला है इसके लाप पर बात करज़े बैटरी डिपार्टमेंट की तो पहले वाली fast charging की देखने को मिलती है X2 यानि 30 watt की बाकी exact बैटरी तो निकल कर अभी नहीं आई कितनी देखने को मिलेगी बट यहां पर expect कर सकते है कि पुराने realme 5 series वाली यानि 5000 ms की बैटरी देखने को मिलेगी अपने realme 6 के अंदर और minimum आपको 4000 ms की बैटरी देखने को मिलेगी realme 6 pro के अंदर और बागी अगर 6 pro में 5000 ms की बैटरी देखने को मिल जाती है तो फिर तो और जड़े बैतरी मात होगी इसके लिए आपर बात करें हार्डवेर के निए प्रोसेसर की तो आपके Realme XS के अंदर बहुत पहले से इंफोर मशन निकल कर आ रही है कि आपको Maytag के Helio G90 देखने को मिलेगा जो कि आपका बात करें 12NM टक्लोर बेस्ट प्रोसेसर है काफी पारफुल देखने को मिलता है जाएंगे लॉंच दुबहर को साड़े बारा बजे और प्राइजिंग आपके लगबाद 10,000 रोपी के रहने वाले Realme 6 के बेस वेरेंट की और लगबाद की तेरा 14,000 रोपर रहने वाले Realme 6 प्रो के बेस वेरेंट की आप अब भी कमेंट करकर जरूर बताओ कैसे लगे हैं स्मार्ट फोन इसके लागर कोई कोश्चन हो तो वो भी नीचे पूछ सकते हो साथ है रिक्वेश्ट बसे के चोटी से लाइव जरू कर देना सब ना भूले क्योंकि आपका लाइक शेयर करने सेट बेरान की महने सफल हो जाती है इसके लागर चनल पर जाकर देखो लाइक कर इस्टेमल दमादो मिलता हूँ अगले बडियों मिटल लाइन सटे हपी स्टेबलाइस टेन बाबाए